एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है आज हम गोवा ट्रिप के बारे में बात करते हैं गोवा देश का एक प्रमुक परेटेन स्थल है गोवा में देश ही नहीं दुनिया भर के टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं यदि आप गोवा घूमने की योजना बना रहे हैं तो गोवा केसे पहुँचे ये आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है गोरतलवे की देश के सभी बड़े शहरों से गोवा तक सीधी रेल सेवा, बस सेवा तता हवाई सेवा उपलब दे यदि आपके पास समय की कमी है तथा बजट संबद्धित कोई दिक्कत नहीं है तो आप फ्लाइट से गोवा जाईए यदि आप एक से दो महीने पहले गोवा जानी की एकोनोमी फ्लाइट बुक कर लेते हैं तो फ्लाइट का किराया प्रतिवेक्ती दो हजार से तीन हजार रुपे के बीच ही पड़ेगा तता आप अपने ग्रह नगर से फ्लाइट से केवल एक से दो गंटे में गोवा पहुंच जाएंगे यदि आप ट्रेन से गोवा आते हैं तो ट्रेन का किराया तो बहुत कम लगेगा परन्तु गोवा तक पहुंचने में समय एक से दो दिन लग जाएंगे बस से भी गोवा पहुँचने में काफी समय लगेगा इसलिए हमारा आपको सुजाव है कि आप फ्लाइट से ही गोवा जाईए गोवा पहुचने के बाद आप एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन अत्वा बस से अपनी आनलाइन बुक होटल टक टेक्सी से जाएं गोवा में आप होटल एसी बुक कीजिएगा जो बीच के पास हो अपनी होटल में चेक इन करने के उपरांद आप अपनी होटल में चाय नाश्ता करें तता उसके बाद अपनी होटल के पास जो भी बीच हो, महां घूमने निकल जाएं आप समुदर के पानी में खुब इंजोई करें डिनर भी आप बीच पर जो सेकड़ो रेस्टोरेंट्स होते हैं, महां ही करें डिनर करने के उपरांद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें इस प्रकार खुब शुरुत गोवा में आपका पहला दिन समाप्त होता है अगले दिन आप अपनी होटल में सुबह का ब्रेकफास्ट करें तथा गोवा घूमने के लिए आप होटल से बाहर निकल जाएं होटल के बाहर ही आपको किराय पर स्कुटर, बाइक तथा कार देने वाले ट्रेवल एजन्ड मिल जाएंगे आप वहाँ से अपनी मन पसंद गाड़ी किराय पर ले सकते हैं स्कुटर का एक दिन का किराया केवल 250 रुपे होता है, बाइक का किराया 3500 रुपे तथा कार का किराया 800 से 1000 रुपे के लगबग होता है ये वहाँ किराय पर लेने के लिए आपको अपने आधार कार्ड या ड्राइविं लाइसेंस की फोटो कापी टेवल एजन्ट को देनी होती है एक बात और ध्यान रखें कि आप जो भी गाड़ी किराय पर लेते हैं, उसका फोटो अपने मोबाइल में खीच ले तथा उस वहाँ का RTO registration नमबर मीं नोट कर ले इसका कारण यह है कि गोवा में आप जहां भी अपना वहाँ पार्क करेंगे वहाँ आपके वहाँ जैसे ही स्यक्ड़ो वहाँ पार्क होंगे यदि आप अपनी गाड़ी का नमबर याद रख लेंगे तो आपको अपनी गाड़ी खोजने में ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना पड़ेगा वहाँ किराय पर लेने के बाद आप सबसे पहले अपने वहाँ में पेट्रोल डलवाएं क्योंकि जब आप गाड़ी किराय पर लेते हैं तो गाड़ी किराय पर देने वाले गाड़ी में लगबग आधा लीटर पेट्रोल ही देते हैं गोवा में पेट्रोल पंप बहुत दूर होते हैं इसलिए गोवा में हर आदे किलोमेटर पर सड़क के किनारे बॉटल्स में पेट्रोल बिखता हुआ मिल जाएगा आप पेट्रोल पंप की जगह इनसे ही पेट्रोल ले ले हाला कि यह पेट्रोल आपको 5-10 रुपे बागा बीच देखने जाएं इस बीच पर आप डॉल्फिन राइड पेरा सेलिंग बनाना बोट राइड वाटर स्कूटर आदी वाटर एक्टिविटीज को अपने परिवार के साथ इंजोई कीजिए यह सारी वाटर एक्टिविटीज आप यदि एक साथ बुक करते हैं त इसके बाद आप अगोडा फोर्ट चापुरा फोर्ट तथा स्विंक्वेरियम फोर्ट देखने जाएं इन फोर्ट को देखने में आपको तीन से चार घंटे का समय लगेगा गोवा के फोर्ट देखने के बाद आप अपनी होटल में या किसी अन्य रेस्टोरेंट में डिन पर 8 बजे तक पहुँच जाएं इसी होटल के रिसेप्शन से आप साउध गोवा बस ट्रिप बुक कर लें इस ट्रिप का किराया एसी बस से केवल साड़े तीन सो रुपए है बस आपको इसी होटल से साड़े आड़ बजे पिक करेगी तथा आपको साउध गोवा के आपको ओल्ड गोवा के चर्च जैसे बसलिका आफ बॉम जीजस, सेंट केथडरल चर्च, श्री मंगेश टेंपल, श्री शांता दुर्गा टेंपल, बिक फूट, पोर्टगीज हाउस तता साउध गोवा के बीच का अच्छे से ब्रहमन कराएगी गोवा टूरिजम की होट आपको घूमने के लिए भी काफी समय देती है, जिससे आप आराम से इन टूरिस प्लेसे को अच्छे से एक्स्प्लोर कर पाएगे, यह बस आपको कलिंगड रेसिडेंसी में रात को साड़े आट बजे छोड़ देगी, जहां से आप अपने स्कूटर से या टेक्सी से अप चाम से पांस से दस मिनट में पहुंच जाएंगे, इसके बाद आप डिनर करके अपनी होटल में रेस्ट करें, इस प्रकार गोवा में आपका तीसरा दिन समाप्त होता है चोथे दिन आप सुबह का ब्रेक्फास्ट करें, तता दूद सागर वाटरफाल देखने के लिए अपनी स्कूटर से या अपनी कार से निकल जाएं यह वही जहरना है जिसे चेन्ने एक्सप्रेज मूवी में दिखाया गया था यह वाटरफाल सडक मार्ग से 50-60 किलमेटर दूर इस्तिते दूद सागर वाटरफाल से लगबग 15 किलमेटर पहले ही आपको अपनी गाड़ी पार्क करनी होती है तता आगे की यातरा महाँ पर वन विभाग द्वारा स्वीकरत एवं अधिकरत जीप से ही करनी होगी इस जीप का किराया 400 रुपे प्रतिविक्ती होता है तता फॉरेस्ट एंटरी फीस तता लाइफ जेकेट फीस 50-50 रुपे अलग से देनी होती है इस प्रकार 500 रुपे प्रतिविक्ती खर्च इस वाटरफाल को देखने में आता है इस waterfall को देखने के लिए आपको जीप जिस जगह छोड़ देगी वहाँ से आपको पेदल भी बहुत चलना पड़ेगा यदि आपके साथ छोटे बच्चे तथा बुजुर्ग लोग है तो आप इस waterfall को देखने मत जाईएगा क्योंकि इस waterfall तक पहुँचने का रास्ता फिसलन भरा तथा उबर खा बड़े जिस जीप से आप दूद सागर waterfall देखने जाते हैं उसका driver आपको केवल डेड़ घंटे का ही समय इस ज़रने को देखने के लिए देता है तथा केवल डेड़ घंटे में ही आपको वापस अपनी जीप तक लोटकर आना पड़ता है तथा वह जीप वापस आपको आपकी गाड़ी जहां पार के महां छोड़ देती है इसलिए आप इस ज़रने को ठीक तरह से एक्स्प्लोर नहीं कर पाते हैं इस वाटरफाल के पास खाने पीने की भी कोई अच्ची रेस्टोरेंट नहीं है इसलिए आप अपने साथ कुछ खाने पीने का सामन जरूर ले जाईएगा यह वाटरफाल पूरे साल बर भैता रहता है परन्तु वर्षा रितु में इस ज़रने तक जाना बहुत खतरनाक माना जाता है यदि आप वर्षा रितु में गोवा जा रहे हैं तो भूल कर भी इस ज़रने को देखने मत जाईएगा गोरतलब है कि पहले ट्रेन द्वारा भी इस ज़रने को देखा जा सकता था परंतु कौंकन रेलवे ने जरने वाले स्थान पर ट्रेन को रोकने की मनाई कर दिये तो आप इस waterfall को अब ट्रेन द्वारा नहीं देख सकते हैं हमारी आपको सला है कि यदि आपके पास पूरा एक दिन हो तथा आप पूरी तरफ फिट हो तो ही इस जरने को देखने जाईएगा इस waterfall को देखने के बाद आप वापस अपनी होटल में आकर डिनर करें तथा रेस्ट करें पांचवे दिन आप अपनी होटल में सुबह का नाश्टा करें तथा कलिंगट बीच अत्वा बागा बीच पर आ जाएं यहां से आप डॉल्फीन बोट राइड ट्रिप बुक करें डॉल्फीन बोट राइड ट्रिप का प्रतिवक्ति किराया 300 रुपे होता है आप बारगेन करके किराया कम भी करा सकते हैं डॉल्फीन बोट राइड सामाने ता सुबह के समय ही चलती है Dolphin Boat Ride Trip में आपको समुदर में काफी दूर तक ले जाकर Dolphin दिखाई जाती है Dolphin Boat Ride Trip में आप सेकडो Dolphin को बहुत पास से अठखेलिया करते हुए देख सकते हैं इस Dolphin Boat Ride Trip में आपको लगबग 2 घंटे का समय लगेगा Dolphin Boat Ride करने के बाद आप बीच पर फोटो क्लिक करा सकते हैं बीच पर बहुत सारे प्रोफिशनल फोटोग्राफर्स होते हैं जो कि आपके बहुत सुन्दर फोटो क्लिक करेंगे इसके बाद आप वहीं किसी अच्छे से रेस्टोरेंट पर लंच करें तथा उसके बाद आप अपने परिवार के साथ बीच शेक्स पर आराम करें गोर्त लभी की बीच शेक्स एक प्रकार की आराम करने की कुरसिया होती हैं जो की बीच की रेट पर लगी होती हैं तथा इनके उपर बड़े बड़े रंगीन चाते लगे होते हैं इन बीच शेक्स कुर्सियों का किराया सो रुपे प्रती घंटे होता है इसके बाद आप अपनी गाड़ी से सांता मोनिका जेटी नामक इस्थान पर जाएं यहाँ पंजी के पास है इस जगह से गोवा की मांडवी नदी में जो क्रूज चलते हैं उनमें बिठा जा सकता है आप इवनिंग क्रूज अत्वा संसेट क्रूज बुक करें इसका किराया 200 रुपे प्रती विक्ति होता है यह क्रूज आपको लगबग एक घंटे तक नदी में घुमाते हैं इस दोरान क्रूज पर गोवा के कल्चरल प्रोग्राम भी होते हैं यदि आपका मन गोवा के केस केसिनो में भी जा सकते हैं केसिनो की एंट्री फीज 3,000 रुपे से 6,000 रुपे की बीच होती है इसमें रात का डिनर भी शामिल होता है तथा केसिनो में खेलने के लिए कुछ चिप्स भी फ्री में मिलती हैं परंतु आप यह ध्यान रखें कि केसिनो में आप 18 वर्ष से कम उम्र के अपने बच्चों को नहीं ले जा सकते हैं कुरूज तथा केसिनो में इंजोई करने के बाद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें इस प्रकार आपका कोवा में पांचवा दिन समाप्त होता है छटे दिन आप सुभा अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करें तथा अपनी किराई से ली गई गई गाड़ी वापस कर दें इसके बाद आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन अथो बस सिस्टन पहुं जाएं इसके बाद आप अपने ग्रह नगर की ओर प्रस्थान करें इस प्रकार आपकी खुपसरत गोवा ट्रिप खुपसरत यादों के साथ समाप्त होती है अब हम इस छे दिन की गोवा ट्रिप के अधिक्तम खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का फ्लाइट का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का टेक्सी या स्कुटर का कुल किराया 6,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का भोजन का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का एक्टिविटी का कुल खर्च 8,000 रुपे तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही गोवा घुमने का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकरी सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू